मेरे चैनल Astro Riya Sharma को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को टैप करें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंचे।
नमस्कार दोस्तों, मैं riya sharma आपका अपने इस यूट्यूब चैनल में स्वागत करती हूँ। 24 जनवरी 2020 माघ मास के कृष्ण पक्ष की मावस अमावस है। वहीं राहु काल का समय रहेगा सवा ग्यारह बजे से लेकर बारह बजकर चौंतीस मिनट तक। सूर्योदय होंगे सात बजकर तेरह मिनट पर, सूर्यास्त होगा छः बजकर चार मिनट पर। सूर्यदेव रहने वाले हैं मकर राशि में और चंद्रदेव करने वाले हैं अपना राशि परिवर्तन धनु राशि से मकर राशि में। अब जिन जातकों का जन्म दिवस है उन्हें मेरी ओर से जन्म दिवस की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं, और जिनकी मैरिज एनिवर्सरी है उन्हें भी मेरी ओर से मैरिज एनिवर्सरी की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। अब बात करते हैं Dainik Rashifal की।
पहली राशि है मेष राशि। आपके लिए आज का दिन बेहतर रहेगा। अपने काम को पूजा मानकर आप खूब मेहनत करेंगे। कुछ लोगों को स्थानांतरण की सूचना मिल सकती है। काम में आपका प्रदर्शन अच्छा रहेगा। आर्थिक तौर पर बहुत अच्छे नतीजे आपको मिलने वाले हैं। पारिवारिक जीवन के दृष्टिकोण से दिन अच्छा रहने वाला है। माता पिता का सहयोग मिलेगा, उनका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। अपनी किसी रुचि को आप आगे बढ़ा सकते हैं। प्रेम जीवन में सुखी क्षण आएंगे और शादीशुदा जीवन में दिन अनुकूल रहेगा। अगली राशि है वृषभ राशि। आपके लिए दिन काफी अनुकूल रहने की ओर इशारा कर रहा है, क्योंकि आज आपको भाग्य का साथ मिलेगा। कुछ लोगों को मनचाही जगह पर स्थानांतरण का योग बन जाएगा, जिसमें खुशी होगी। आपका भाग्य प्रबल होगा, इसलिए बिगड़े हुए काम भी बनने लगेंगे। धन प्राप्ति से मन प्रफुल्लित रहेगा। पारिवारिक जीवन में हर्षोल्लास का वातावरण रहेगा। परिवार में खुशियां आएंगी, धन प्राप्ति होगी और दाम्पत्य जीवन में तनाव हो सकता है। व्यापार के सिलसिले में जबरदस्त लाभ के योग बन रहे हैं और धार्मिक आचरण आप कर सकते हैं। अगली राशि है मिथुन राशि। आपके लिए दिन कमजोर रहने की ओर इशारा कर रहा है। आपका स्वास्थ्य भी कमजोर हो सकता है। मानसिक रूप से भी आप तनावपूर्ण स्थितियों में रहेंगे। साढ़े साती का प्रभाव आप पर दिखेगा। निर्णय लेने की शक्ति प्रभावित होगी। दाम्पत्य जीवन में अच्छे नतीजे मिलेंगे। आपके जीवन साथी धार्मिक आचरण आप पर कर सकता है। परिवार में कोई पूजा पाठ हो सकता है। दाम्पत्य जीवन जी रहे लोगों को आज अपने ससुराल पक्ष से मेल मुलाकात करने से बचना चाहिए, क्योंकि झगड़ा हो सकता है। उनके परिवार में किसी का स्वास्थ्य भी पीड़ित हो सकता है। प्रेम जीवन जी रहे लोगों के लिए दिन काफी अनुकूल रहेगा। आप अपने विरोधियों पर भारी पड़ेंगे। अगली राशि है कर्क राशि। आपके लिए दिन का कई नई उपलब्धियां लेकर आ रहा है। व्यापार के सिलसिले में आज आपको बहुत अधिक फायदा होगा। जीवन साथी का स्वास्थ्य पीड़ित हो सकता है, लेकिन आपका रिश्ता बेहतर तरीके से चलेगा। एक दूसरे के प्रति साझेदारी बढ़ेगी। यदि कोई जीवन साथी से गलती हुई है तो आज उनकी गलती का एहसास होने होगा, उसके लिए वे आपसे क्षमा भी मांग सकते हैं। आपकी बात भी समझेंगे और प्रेम जीवन के लिए दिन सामान्य रहेगा। अगली राशि है सिंह राशि। सिंह राशि के लोगों के लिए दिन की शुरुआत थोड़ी सी कमज़ोर हो सकती है, क्योंकि आज आप मानसिक रूप से थोड़े से कमज़ोर रहेंगे। स्वास्थ्य भी खराब हो सकता है, विशेष रूप से जोड़ों का दर्द, एसिडिटी की समस्या आपको परेशान कर सकती है।
और किसी बहुत पुरानी बात को लेकर खर्चा भी हो सकता है। आज किसी भी विवाद में पड़ने से आपको बचना चाहिए। दाम्पत्य जीवन में आज का दिन बेहतर रहेगा। जीवन साथी से आपका प्रेम बढ़ेगा और प्रेम जीवन की बात करें तो अपने प्रिय से आप किसी धार्मिक दृष्टिकोण पर विचार विमर्श कर सकते हैं और आप दोनों एक दूसरे से बेहतर तरीके से समझने का आपको मौका मिलेगा। नौकरी के सिलसिले में किए गए प्रयास सफल होंगे और व्यापार में निवेश करने से पहले अच्छी तरह जांच पड़ताल जरूर कर लें। अगली राशि कन्या राशि, आपके लिए आज का दिन मिले जुले परिणाम लेकर आएगा। आपके प्रेम जीवन में उतार चढ़ाव की स्थिति रहेगी। आपका प्रिय आपसे गलती मानेगा और आपके संबंध बेहतर होंगे। दाम्पत्य जीवन जी रहे लोगों के परिणाम अच्छे मिलेंगे और जीवन साथी अपनी जिम्मेदारियों को अच्छे से निभाएगा और आपका विवाह बंधन भी मजबूत होगा। जहाँ तक आपके काम की बात है, आप थोड़े से कमज़ोर पड़ सकते हैं। आपको ऐसा महसूस हो सकता है कि आपके काम करने की जगह सही नहीं है, इसलिए आप नौकरी बदलने का विचार भी इस समय कर सकते हैं। अगली राशि है तुला राशि। आज का दिन आपके लिए उतार चढ़ाव से भरा रहने वाला है। पारिवारिक जीवन में कोई नई बात आपके सामने आ सकती है या किसी सदस्य का स्वास्थ्य बिगड़ने से आप चिंतित रहेंगे। इसका असर आपके काम पर भी पड़ेगा, लेकिन फिर भी आप अपने मनोबल के कारण अपने काम को सही अंजाम तक पहुंचा पाएंगे। बिना सोचे विचारे बात करने से आपको परेशानी हो सकती है और प्रेम जीवन जी रहे लोगों के लिए दिन अनुकूल रहेगा। उनका परिवार उनके प्रति प्रेम का प्रदर्शित करेगा और जो लोग दाम्पत्य जीवन जी रहे हैं उनके लिए जीवन अनुकूल रहने वाला है। कोई तीर्थ यात्रा संभव है जिस पर आप उनके साथ जा सकते हैं। अगली राशि है वृश्चिक राशि। आपके लिए आज का दिन यात्राओं पर जाने के लिए सर्वश्रेष्ठ रहेगा। यात्राओं पर आपको ऊर्जा मिलेगी, धन प्राप्ति भी संभव है और आज कुछ नए लोगों से मिलने का मौका भी मिलेगा और कुछ पुराने मित्रों से भी भेंट हो सकती है। परिवार का वातावरण काफ़ी खूबसूरत रहेगा। परिवार में सुख शांति रहेगी। आपका स्वास्थ्य मजबूत होगा। आप स्वयं में ऊर्जा का अनुभव करेंगे। धन प्राप्ति के उद्देश्य से दिन अनुकूल रहेगा। भाग्य आपको कर्म करने के लिए प्रेरित करेगा। आज आप जितने प्रयास करेंगे आपको उनका लाभ मिलेगा और अपने कार्यस्थल पर आपको कुछ अच्छे अनुभव होंगे, उनकी वजह से आपके काम को पसंद किया जाएगा। अगली राशि है धनु राशि। आपके लिए दिन काफ़ी अच्छे अनुभव लेकर आएगा। जो एक मानसिक रूप से दबाव आप महसूस कर रहे थे आज उससे मुक्ति मिलेगी। कुछ नया करने का विचार कर सकते हैं जिसके कारण आर्थिक तौर पर लाभ होगा। खर्चे बने रहेंगे फिर भी आर्थिक रूप से मजबूती अनुभव करेंगे और काम के सिलसिले में आज काफ़ी अच्छे नतीजे आपको हासिल हो सकते हैं। आपको अपने राज्य पक्ष से लाभ होगा। परिवार में वातावरण अच्छा रहेगा, रिश्तों में अनुकूलता रहेगी, प्रॉपर्टी संबंधित लाभ हो सकता है और अपने प्रिय को साथ लेकर आप कहीं यात्रा पर भी जा सकते हैं। अगली राशि है मकर राशि वाले लोगों के लिए आज का दिन खर्चों से मुक्ति देने वाला होगा।
आप काफ़ी अच्छा अनुभव कर सकते हैं, आपकी इनकम बढ़ेगी, खर्चे कम होंगे, आर्थिक तौर पर मजबूत बनेंगे और आपके अंदर गजब का कॉन्फिडेंस आएगा। आप हर काम को बेहतर तरीके से अंजाम दे पाएंगे। संपत्ति में बढ़ोतरी होने की संभावना है। भाग्य का पूरा साथ मिलेगा और प्रेम जीवन में कुछ लोगों को समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। जो लोग दाम्पत्य जीवन जी रहे हैं उन्हें आज नतीजे अच्छे प्राप्त होंगे। जीवन साथी से भविष्य को किसी खास मुद्दे पर बातचीत कर सकते हैं। अगली राशि है कुंभ राशि। आपको आज अपने अंदर प्रेम की भावना महसूस होगी। चाहे आप कोई प्रियजन हो, ऑफिस का कोई व्यक्ति हो, आप सबके प्रति अच्छा भाव रखने वाले हैं। आप एक ताजगी अपने जी, अपने जीवन में आज महसूस करेंगे और काम के सिलसिले में आज का दिन आपके पक्ष में रहेगा। आज मजबूती से अपना काम करेंगे और आपके बॉस से भी आपकी स्थिति सुधरेगी। आप अच्छी लंबी यात्रा पर जा सकते हैं, विदेश यात्रा पर जाने की प्लानिंग कर सकते हैं। आर्थिक तौर पर दिन थोड़ा सा कमज़ोर हो सकता है क्योंकि आपके खर्चों में अचानक से बढ़ोतरी हो सकती है। प्रेम जीवन में दिन अनुकूलता वाला रहेगा और कुछ लोग अपने प्रिय को प्रेम विवाह के लिए भी प्रपोज कर सकते हैं। अगली राशि मीन राशि। आज के दिन आपको एक कई लाभ हो सकते हैं। इस कारण आपको खुशी जो है दोगुनी हो जाएगी। भाग्य में भी आपके पक्ष में रहने वाला है और इस वजह से कार्य में सफलता मिलेगी। आपको हर्ष होगा, दाम्पत्य जीवन में सुकून भरे पल मिलेंगे और जीवन साथी के साथ तो आप कोई पार्टी की योजना बना सकते हैं। अपने खास दोस्तों से मुलाकात कर सकते हैं। प्रेम जीवन के लिए दिन अच्छा है और अपने प्रिय से मन की बात आप कर सकते हैं। परिवार के बड़ों का स्वास्थ्य कुछ कमज़ोर रहने की ओर इशारा कर रहा है। आपका स्वास्थ्य बेहतर होगा और आप नए जीवन में एक नई ऊर्जा का एहसास कर सकते हैं। काम के सिलसिले में दिन अनुकूल रहेगा और व्यापार में भी सफलता मिलने की पूरी संभावना है।